नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रोहिताश यादव। अच्छा लगा ये सुन के कि किसी एक्सचेंज ने रिप्लाई दिया हमारी मुहिम का, और आप लोगों से ये गुजारिश करूंगा कि जो लोग हमारी इस मुहिम के साथ नहीं जुड़े हैं वो भी इस मुहिम के साथ जुड़िए। देखिए, इसमें मेरा कोई अपना पर्सनल बेनिफिट नहीं है, ये तो मैं आप सबको लिए कर रहा हूं और आप सब मेरे साथ हैं, ये बहुत अच्छा लगा देख के, इसका इम्पैक्ट भी देखने को मिला। और हमारी मुहिम क्या है, जो नए लोग हैं उनको मैं बता दूं, मिनिमम सेल लिमिट रिमूव, ये एक हैशटैग है जो Twitter पर मैं इसको चला रहा हूं। आप भी जुड़िए Twitter पर मेरे साथ। Twitter का लिंक जो है मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहां से आप उसको ज्वाइन कीजिए और मिनिमम सेल लिमिट रिमूव मुहिम के साथ जुड़िए, क्योंकि मिनिमम सेल लिमिट को हटाना आज की डेट में बहुत जरूरी हो गया है, इसलिए कि कहीं ना कहीं लोग जबरदस्ती नहीं चाहते हुए भी एक जगह रुके हुए हैं, ठहरे हुए हैं। अब यहां देखिए, एक एक्सचेंज ने रिप्लाई दिया, अच्छा लगा इस चीज का, और यहां एक्सचेंज का नाम है suncrypto. देखिए रिप्लाई आया, अच्छी बात है। वहां से उमेश जी का रिप्लाई आया, उन्होंने रिप्लाई दिया है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद उमेश जी का। देखिए कुछ अच्छा करेंगे तो धन्यवाद बोला जाएगा, उनको अप्रिशिएट किया जाएगा, लेकिन जितना उन्होंने किया है उससे और एक कदम आगे उनको करना पड़ेगा। देखिए इसमें एक्सचेंज का कोई लॉस नहीं है, यहां लॉस है तो केवल इन्वेस्टर का लॉस है, और हम उसी मुहिम पर आगे चल रहे हैं। तो हमारा कोई ये नहीं हम किसी एक एक्सचेंज को लेके चल रहे हैं, हम तो जितने भी इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंज हैं सबको लेके चल रहे हैं, और सबसे हमें ये रिक्वेस्ट है कि भाई मिनिमम सेल लिमिट को हटाइए, पूरी तरीके से हटाइए। आपने थोड़ा बहुत किया ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि पूरी तरीके से हटाइए। अब जैसे मैं पहले थोड़ा सा इसकी बात कर लेता हूं कि जो उमेश जी ने एक तरह से रिप्लाई दिया है, उन्होंने कहा कि ठीक है, हमारे टर्म एंड कंडीशंस हैं और जो भी है उनका रूल एंड रेगुलेशन जो भी है उसके हिसाब से हमने ये सब किया हुआ है। तो मेरे भाई ऐसा कोई रूल नहीं है कि आप मिनिमम सेल लिमिट लगाएं, कहीं ऐसा कोई रूल नहीं है। ये तो केवल और केवल एक्सचेंजों की अपनी मनमानी है। मिनिमम या मैक्सिमम सेल लिमिट का कोई रूल नहीं है कहीं भी, ये केवल एक्सचेंज ने अपने हिसाब से बनाया हुआ है और सबका अलग अलग है। ये कहो कि अगर रूल होता तो सबका एक जैसा होता, लेकिन क्या है कि कोई रूल नहीं है, सबने अपने हिसाब से बनाया हुआ है। अब यहां उन्होंने कहा कि भाई देखिए आप अपने पार्ट्स में सारा विड्रॉ कर सकते हैं, और कुछ टोकन उन्होंने बताया जिन पर सौ रुपए से ज्यादा की सेल लिमिट है, जैसे C T X C, K I L T, A R B, C G P T, Sui token, S fund और बेटा। ये टोकन उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि भाई ये टोकन ऐसे हैं जिनकी सेल लिमिट सौ रुपए से ज्यादा की है। अब यहां थोड़ा सा आप भी थोड़ा सा सर्च कीजिए, क्या इन टोकन्स के अलावा और कौन-कौन से ऐसे टोकन हैं जिनकी सेल लिमिट सौ रुपए से ज्यादा है। और अब मैं दूसरी चीज उनसे यह पूछना चाहूंगा कि मान लीजिए किसी का सौ रुपए से कम का फंड है और उसको आपको suncrypto पर रहना ही नहीं है, या वो crypto से बाहर जाना चाहता है, उसका फंड बचा है मान लीजिए पचहत्तर रुपए, कैसे विड्रॉ करेगा? क्योंकि एक यूजर ने मेरे पास स्क्रीनशॉट भेजा, उसके पास ब्लॉक यानी कि ब्लॉक टोपिया टोकन है कुल मिला के चार सौ आठ, आज की डेट में उसकी कीमत है पचहत्तर रुपए। अगर वो इसको सेल करता है ब्लॉक को तो सेल लिमिट आ रही है सौ रुपए, यानी मिनिमम सौ रुपए का ब्लॉक आपके पास होना चाहिए तभी वो सेल होगा। तो अब मैं उमेश जी से यह पूछना चाहूंगा कि जो इस टाइप के केस हैं उनका क्या, वो कैसे निकले बाहर भाई, उनको कैसे उनका फंड वापस मिलेगा? पचहत्तर रुपए तो पचहत्तर रुपए उसकी मेहनत की कमाई है भाई, उसको तो चाहिए, वो क्यों छोड़े? वो आज की डेट में crypto को छोड़ना चाहता है, निकलना चाहता है, तो पचहत्तर रुपए उसको कैसे मिलेगा? इसका जवाब उमेश के पास भी शायद नहीं है और दिया भी नहीं है इस ट्वीट में। इसीलिए मुझे दोबारा से ये चीज पूछनी पड़ रही है कि भाई इस पचहत्तर रुपए को कैसे विड्रॉ करेगा। ये तो केवल एक ही उदाहरण मैं आपको ब्लॉक का दे रहा हूं, ऐसे हजारों होंगे ऐसे उदाहरण, ऐसे बहुत से यूजर होंगे जिनका फंड पैंतीस रुपए भी होगा, चालीस रुपए भी होगा, अस्सी रुपए भी होगा और पचानवे रुपए होगा, निन्यानवे रुपए तक होगा, लेकिन निन्यानवे रुपए वाला भी विड्रॉ नहीं कर सकता। तो इसका भी इंतजाम बताइए कि अगर वो निकालना चाहे तो किस तरीके से निकालेगा। तो ये उमेश जी आपसे उम्मीद रहेगी कि आप इसका रिप्लाई जरूर करेंगे। बाकी रही बात इसकी कि और जो जितने भी एक्सचेंज हैं भाई, सबसे उम्मीद आप लोगों से ये है कि आप लोग जितना ज्यादा पूछेंगे तभी कोई रिप्लाई मिलेगा, क्योंकि ये लड़ाई आपकी है, आपको अपने हक की लड़ाई लड़नी पड़ेगी। तो यहां क्या है कि आप मिनिमम सेल लिमिट को हटाना ही है हमें, तो भाई सीधी सी बात है। अभी तो मैक्सिमम सेल लिमिट की भी बात करेंगे, लेकिन पहले मिनिमम सेल लिमिट का काम हो जाए उसके बाद मैक्सिमम की बात करेंगे। तो भाई एक क्वेश्चन ये आज क्रिएट हुआ कि भाई अगर सौ रुपए से कम है तो विड्रॉ कैसे करें उमेश। और बाकी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि उमेश जी ने ये टोकन बताया जिनकी सौ रुपए से ज्यादा की सेल लिमिट है, तो और कौन कौन से ऐसे टोकन हैं इनके अलावा जिनकी आ, सेल लिमिट सौ रुपए से ज्यादा है, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो ये है आज की सेल लिमिट का अपना एक टॉपिक। दूसरा है baby doge, कि baby doge में भी आपने देखा थोड़ा सा अप ट्रेंड हल्का सा दिखाई दिया। तो मेरे भाई मैंने सुबह के वीडियो में भी कहा कि ये कोई ज्यादा अप ट्रेंड नहीं है, इसको आप कैसे एकदम से बूम मान लेते हैं। मान लीजिए कोई टोकन अभी आपको पंद्रह दिन में, बीस दिन में या एक महीने में पैंतीस चालीस परसेंट नीचे आ गया है और वो चालीस परसेंट नीचे आने के बाद मान लो आठ परसेंट या दस परसेंट ऊपर चला भी गया, तो उसको क्या बुलिश मानेंगे? भाई ये कुछ भी नहीं है। अब सीधी सी बात तो ये है, अगर ये baby doge आपका जो पैंतीस परसेंट नीचे आया है, ये पैंतीस परसेंट पहले तो ऊपर जाए तब आपका वो लेवल आएगा जहां पर आप खड़े थे। अभी तो आप गड्ढे में हैं। और होता क्या है कि हम पहले गड्ढे में चले जाते हैं और वहां से थोड़ा सा ऊपर आता है, बस चिल्लाने लग जाते हैं बुलिश बुलिश बुलिश। भाई इस baby doge को पहले जो गड्ढे में है ना उसको ऊपर आने दीजिए, तो पैंतीस परसेंट पहले ये ऊपर आए, उसके बाद जब ये बढ़ेगा तब आपको कोई प्रॉफिट होगा। इस तरीके से थोड़ा सा सोचना शुरू कीजिए। आप ये मत देखिए कि ये पैंतीस परसेंट नीचे चला गया है, दो परसेंट ऊपर आया, चिल्लाने लगे bullish bullish bullish, baby doge करोड़पति बनाएगा।
थोड़ा सा समझना सीखिए। बाकी और ऐसा अभी इसमें ऐसा कुछ नहीं है, जितनी हाइप बननी चाहिए वो हाइप भी इस बार नहीं बन रही है। सौ क्वाड्रिलियन बहुत होता है। आप ये देखिए, पहले इसका एक दो क्वाड्रिलियन की बात होती थी, अच्छा खासा प्राइस स्पाइक मारता था। इस बार हंड्रेड क्वाड्रिलियन है और प्राइस कुछ भी नहीं कुछ कर रहा। तो मैं आपको इसका कारण कई बार बता चुका हूं, तो बार बार इसको कहने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा बस ये है, जो है जितना है होल्ड करके रखिए, बस मैं तो ये कहना चाहूंगा। बाकी आप देख लीजिए जैसा आपको ठीक लगता है। बीटीसी अभी आपका अट्ठाईस हजार तीस डॉलर पर ट्रेड कर रहा है। देखिए यहां कहीं ना कहीं मैंने आपसे पहले भी कहा था कि यहां जो इंपैक्ट था यूएस का वो तो आ चुका, जो होना था हो चुका। यहां कहीं ना कहीं वेल्स जो है इसका फायदा जरूर उठाएंगे, ये बात मैंने आपको कल भी कही, परसों भी कही। तो वेल्स ने किया भी वही कि जो शॉर्ट्स पोजीशन थे उनको खत्म कर दिया, इसको लगभग एक हजार डॉलर ऊपर ले जाके, करीब बारह तेरह सौ डॉलर ऊपर तक चला गया है। तो इतना ले जाके इन्होंने जितने शॉर्ट पोजीशन थे काम खत्म कर दिया, लगभग एक सौ तीस मिलियन डॉलर के शॉर्ट पोजीशन को खत्म कर दिया किसने, वेल्स ने। तो अब एक सौ तीस मिलियन डॉलर क्या कम चीज होती है, कम रुपया होता है, बहुत होता है। अब क्या होगा, अब जो लॉन्ग वाले हैं उनको शॉर्ट, उनको जो है काट पीट की जाएगी, अब मार्केट नीचे आएगा। तो यहां थोड़ा सा जो है इस चीज का भी ध्यान रखें, क्यों? क्योंकि जब तक बैक टू बैक कोई और पॉजिटिव चीज नहीं होगी तब तक मार्केट आपका पंप नहीं करेगा। ये तो पंप एंड डंप हजार बारह सौ पंद्रह सौ डॉलर का चलता रहेगा और वो चल भी रहा है। तो यहां थोड़ा सा आप अपने आप को प्रिपेयर करके रखें, बहुत ज्यादा बुलिश होने की जरूरत नहीं है किसी भी टोकन में, अभी किसी भी टोकन में बुलिश होने की जरूरत नहीं है। ये केवल थोड़े गेम चलते रहेंगे, उनका फायदा आप भी उठाइए, ऊपर जाता है प्रॉफिट लीजिए, नीचे आता है बाय कीजिए। भाई क्या करें, मार्केट का ट्रेंड ही यही चल रहा है एक डेढ़ साल से, तो डेढ़ साल से जो चीज चल रही है उसी के साथ ढल जाओ भाई। यही हो सकता है कि ऊपर जाता है प्रॉफिट बुक, नीचे आता है दोबारा से बाय। ये मत करोगे ये ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, बिल्कुल नहीं जाएगा। मैं तो आप बहुत क्लियर बोलता हूं, अभी वैसा कुछ भी माहौल ही नहीं है। पहले माहौल तो वो बने, कम से कम पॉजिटिव सेंटीमेंट चारों तरफ से तो बने, तो तब जाके ऐसा कुछ होगा। तो अभी तो केवल आप प्रॉफिट बुकिंग पे ध्यान दीजिए, इससे ज्यादा और कुछ नहीं। बाकी तो देखिए इंडियन एक्सचेंज तो अभी बेचारे बनी गए हैं, क्योंकि उन्होंने अब, अब सारे एक साथ मिलके आ गए हैं कि साहब बियर मार्केट है, हम अपने आप को सर्वाइव कर रहे हैं, कॉस्ट कटिंग कर रहे हैं, नए नए एम्प्लॉयमेंट हम जनरेट नहीं कर रहे हैं, पेमेंट भी जो है टाइम से नहीं दे पा रहे हैं। तो अब क्या है, ये सब बेचारे बन के अपने आप के अपना दुखड़ा रोने के लिए इंडियन एक्सचेंज सामने आ गए हैं। तो वही मैंने लिखा भी है, बेचारे इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंज। तो ये क्या है, अभी तो हमने मुहिम शुरू की है भाई, ये वाली जो अपनी है remove sell limit, तो अभी तो हमारी मुहिम की शुरुआत है। अभी तो ये मिनिमम वाली, अभी मैक्सिमम वाली भी शुरू करेंगे, पहले मिनिमम वाली से तो निपट लिया जाए। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि भाई इस मुहिम को जितना ज्यादा आप कामयाब बना सकते हैं बनाइए, क्योंकि इसमें फायदा आपका ही है। क्योंकि मिनिमम सेल लिमिट अगर नहीं रहेगी तो आपके पास अगर दस रुपए का भी है तो भी आप सेल कर सकते हैं, वरना मिनिमम लिमिट जब तक रहेगी आपका जो भी मिनिमम लिमिट, लिमिट होगी उससे ऊपर का ही सेल कर पाएंगे, उससे नीचे का सेल नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए इसको कामयाब बनाना बहुत जरूरी है। तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। बाकी फिर मिलते हैं, नमस्कार।